नमस्का दोस्तों, बोल्ड स्काइंग में आपका स्वागत है टीवी एक्टरस सिधान्त भी सूरेवन्शी की निधन ने इंडस्ट्री को बड़ा जटका दिया है 46 साल की उमर में सिधान्त का यू अलविदा कह जाना फैंस को दुखी कर गया सिधान्त की दोस्तों और को स्टार्स का दावा है कि वे तनाव में थे कोई तो बात ऐसी थी कि जिसकी वज़े से सिधान्त परिशान थे अब वो कौन सी बात थी ये तो मालूम नहीं सिधान्त को लेकर उनके दोस्तों ने क्या खुलासा किया है आईए बताते हैं आपको आज के इस वीडियो में सीरियल जिद्धी दिल माने नामे सिधान्त की को स्टार रही कावेरी प्रियम ने शौकिंग खुलासा किया है कावेरी प्रियम को अभी तक यकीन नहीं हो रहा कि सिधान्त इस दुन्या में नहीं रहे वे पूरी तरह से शौक्ड है कावेरी ने बताया कि शुकरवार को ही उनकी अक्टर से बात हो रही थी दोनों के बीच मेसेज़ेस पर बात हो रही थी कावेरी के मताबिक सिधान्त एकदम ठीक थे सुबह दोनों की बात हुई थी फिर चानल से सिधान्त के साथ ऐसा कैसे हो गया कावेरी प्रियम ने हाल ही में एक इंटरव्यू में खुलासा किया है कि उनकी सिधान्त से ही शुकरवार को 11 बजे बात हुई थी कावेरी ने कहा कि सिधान्त ने मुझे मेसेज किया था कि हाई क्या हो रहा है तुम कैसी हो सिधान्त ने मेरी इंस्टा स्चोरी का भी जवाब दिया था दो बजे मैंने उनकी मेसेज का जवाब देकर कहा था कि मैं ठीक हूँ तुम कहा हूँ चलो मिलते हैं फिर अगली बात मुझे जो पता चली वो थी उनकी निधन की खबर। पहले तो मैं इस खबर पर भरोसा नहीं कर रही थी। मैंने सभी को हमारी बातचीत के मेसेज और स्क्रीन शॉट दिखाए। साथ ही कावेरी ने कहा कि एक इनसान जो इतना फिट है और फाइन है जो मुझे मेसेज कर रहा है वो कैसे अचानक जा सकता है। फिर एक मेरे कॉमन दोस्त ने सिधान्थ की पतनी से बात की और ये खबर कण्फ़म हुई। काविरी ने बताया कि सिधांत आक्टिंग और फिटनेस को लेकर काफी पैशनेट थे, वो कभी पैसो के लिए काम नहीं करते थे, वो शानदार अक्टर थे, सिधांत का मानना था कि सब कुछ खाओ और फिर एक्सरसाइस कर उसे बर्न कर लेना चाही, सिधांत से उनकी दो महीन पहले एक event में मुलकात हुई थी